जमु कश्मीर के डीजी जेल हेमंथ लोहिया की सुमवार देरात हत्या कर दी गई है इस घटना को लेकर अभी तक दो एंगल सामने आए हैं पहला टेरिस्ट अटाक का और दूसरा मुख्या रोपी और नौकर यासिर की मानसिक स्थिती और व्यवार को लेकर यासिर सीसी टीवी में भागता हुआ नजर आया था रात भर चले सर्च ऑपरेशन के बाद गिरफतार कर लिया गया उससे पूछताच शुरू हुई हत्या के बाद मंगलवार सुभा पी ए ए एफ एफ नाम के संगठन की रिलीज सामने आई उसमें कहा गया है कि हम कभी भी और कहीं भी ऐसे हाई प्रोफाइल टागिट को हिट कर सकते हैं इस जमू कश्मीर विजिट पर आ रहे ग्रह मंतरी को हमारा एक छोटा सा तौपा है केंद्रे ग्रह मंतरी अमिट शा तीन दिन के दौरे पर जमू कश्मीर में है शा की रिली से पहले जमू राजौरी में इंटरनेट बंद कर दिया गया था पुलिस सूत्रों ने बताया कि जहां हत्या हुई वो घर डीजी जेल लोहिया के पुराने दोस्त संजीव खजूरिया का है दोनों के बीच पारिवारिक संबन्ध थे लोहिया अपनी ओफिशल सेक्योरिटी के साथ यहां आये थे लोहिया रात में खाना खाने के बाद आराम कर रहे थे इस दौरान घर में दो नौकर थे एक मुहिंदर और दूसरा यासर लोहिया ने यासिर से पाव में मसाज करने को कहा इसी दौरान मोहिंदर को लोहिया की चीक सुनाई दी वो गया तो कमरे में आग लगी हुई थी यासिर ने तक्ये से गला दबा कर लोहिया को मारने की कोशिश की शक की वज़े से पास पड़ी सौस की बॉटल से गला रेतने की कोशिश की पुलिस ने बताया कि सबसे पहड़े सुरक्षा बलो ने रूम में आग देखी दर्वाजा अंदर से बन था वो दर्वाजा तोड़ कर अंदर दाखिल हुआ शुरुआती जाज में ये मर्डर लगत थाज़े से बप्राइब कर दोड़ी कर दोड़ी कर दो थाएंदर से पुलिस ने पास्ट प्राय।